गाइज ये सच है कि जिनके जिनके पास स्मार्टफोन होते हैं वो लोग अपने फ़ोन में किसी भी तरह का जैसे कि लॉक लगाते हैं, जैसे कि pin, pattern, password और फिंगरप्रिंट और फेस लॉक भी लगाते हैं। उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं, क्योंकि हमारे एक वीडियो पे कंटिन्यू कमेंट आ रहे हैं कि सर हमारे पास oppo का फ़ोन है, vivo का फ़ोन है, samsung का फ़ोन है, असल में जो लॉक लगाया है अपने फ़ोन में वो लॉक हम भूल गए हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपके साथ भी ये कंडीशन हो गया है, आप अपने फ़ोन को Unlock नहीं कर पा रहे हैं, आप अपने फ़ोन से कहीं भी कॉल मैसेज नहीं कर पा रहे हैं, तो ये वीडियो आप देखिए। इस वीडियो में आप 100% सीखेंगे और सीखने के बाद आप किसी को भी सिखा सकते हैं कि कैसे मोबाइल को Unlock किया जाता है, वो भी बिना Computer के हेल्प से। ये देखिए मेरे हाथ में एक स्मार्टफोन है जो यहाँ पे 6 डिजिट का password लगा हुआ है। इस password को हम reset करेंगे यानी कि Unlock करेंगे इसी वीडियो में लाइव प्रूफ देने, देते हुए। तो चलिए वो ट्रिक क्या है सीख लीजिए। ये देख रहे हैं यहाँ पे फ़ोन लॉक है। आपको दो तीन बातों को सबसे पहले माइंड में याद रखना होगा। पहला बात ये है कि आपको बार-बार रॉन्ग password नहीं डालना है। सेकंड, सेकंड बात यह है कि जो मैं वीडियो में ये इस वीडियो में ट्रिक बता रहा हूँ, उस ट्रिक को आप पूरा यानी कि पूरा वीडियो वॉच करने के बाद ही आप अपने फ़ोन में अप्लाई कीजिएगा यानी ट्राई कीजिएगा तो आपका फ़ोन Unlock हो जाएगा। ये दो बातों को हमेशा याद रखिएगा। यहाँ पे देखिएगा, काम स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे फ़ोन लॉक है, देख रहे हैं यहाँ पे 6 डिजिट का password लगा हुआ है। इस password को जैसे ही आप लॉक वाला इंटरफेस पे जाओगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेगा, एक ऊपर में है इंटर password, लेकिन आप इंटर password पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ नहीं होगा। उसके जस्ट नीचे सभी के फ़ोन में यहाँ पे इमरजेंसी इमरजेंसी कॉल होते हैं। बहुत सारे लोग इस ऑप्शन पे केयर नहीं करते, लेकिन आप यहाँ से आज से केयर करना शुरू कर दीजिए। जैसे ही आप इमरजेंसी कॉल को क्लिक करोगे इस तरह से, तो यहाँ पे एक नया पेज ओपन हो जाएगा। देख रहे हैं इस पेज पे एक कोड बता रहा हूँ, ये देखिएगा एक हिडन सीक्रेट कोड है, star hash zero four seven eight double five star one triple zero triple zero. Code को बारीकी से देखिएगा और मैं जो डिजिट डाल रहा हूँ सेम डिजिट आपके फ़ोन में इंटर होना चाहिए। स्टार और लास्ट में ट्रिपल फाइव और लास्ट में स्टार है। ये कोड है हिडन सीक्रेट कोड। इस कोड पे जैसे ही इंटर हो जाएगा, इस कोड पे देख रहे कॉल वाला बटन, कॉल वाला इस तरह से जैसे ही प्रेस करोगे यहाँ पे एक मैसेज ओपन होगा। देख रहे यहाँ पे लिखा हुआ है call fail, the number is not an emergency number. जी हाँ, ये इमरजेंसी नंबर नहीं है, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं अच्छी तरह से जो इमरजेंसी नंबर होता है one double zero, one zero one, one zero eight, यानी कि एम्बुलेंस, पुलिस, फायर, ये सबको बुलाने के लिए होता है। फिलहाल यहाँ पे जब इस तरह से मैसेज आ जाएगा आपके फ़ोन में, यहाँ पे आपको इग्नोर करते हुए यानी कि बिना डरे हुए आपको यहाँ पे ओके कर देना और यहाँ पे आपको 5 टाइम्स करना है, two three four five, five times इसी स्टेप को आपको दोहराना है, ठीक है। जब फाइव टाइम्स ये स्टेप कंप्लीट हो जाएगा, इस कोड को यहाँ से इरेज करना है। इरेज करने के बाद एक सेकंड और, और फाइनल कोड है जिसको बोलते हैं मास्टर अनलॉकिंग कोड। इसी कोड का, इसी कोड का हेल्प लेकर जो सर्विस सेंटर के जो इंजीनियर है वो भी किसी भी फ़ोन को Unlock करते हैं। ये देखिए कोड क्या है, देख लीजिए, स्टार हैज एट डबल नाइन और हैज। जैसे ही प्रेस कीजिएगा नया वाला पेज ओपन हो जाएगा जिसका नाम है इंजीनियर मोड। अब देख रहे हैं यहाँ पे, अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिएगा ऊपर से जो नंबर फोर पे दी हुआ ऑप्शन है मैनुअल टेस्ट, इसको पहले आप क्लिक लीजिएगा। मैंने क्लिक किया तो जैसे ही मैंने क्लिक किया तो नया पेज ओपन हो गया। अब सेकंड पेज में चले जाना है जिसका नाम है device डबिंग। अब क्या करना है, यहाँ पे देखिएगा बारीकी से गौर से सुनिएगा। यहाँ पे क्या करना है, आपको एम सेंसर, जी हाँ एम सेंसर पहले क्लिक करना है इस तरह से, और यहाँ पे चेक करना है कि एक्स वाई जेड इस तरह से आपका फास्ट मूव हो रहा है कि नहीं हो रहा। और जैसे ही आपका फास्ट मूव इस तरह से हो रहा है तो यहाँ पर तीन सेकंड होल्ड करने के बाद इसको यहाँ से बैक कर देना है। जैसे ही बैक करोगे उसके बाद आपको चल जाना है sensor self test and calibration. इसको जैसे ही क्लिक करोगे तो हो सके आपके फ़ोन में दो सेंसर हो, तीन सेंसर हो, चार सेंसर हो, मैक्सिमम चार होते हैं। वो चार में से एक सेंसर पास होगा। इस तरह से मैं बता देता हूं। ये देखिए मैं, मैं सेंसर को क्लिक कर रहा हूं ऊपर से नीचे, आपको ऊपर से स्टार्ट करना, नीचे से नहीं, ऊपर से स्टार्ट करना है और सेंसर को यहाँ पे देखना है कि कौन फेल हुआ कौन पास हुआ। यहाँ पे देख रहे हो दोनों फेल हो गया, तो मैं फिर से ऊपर से ट्राई करूंगा। ऊपर से ट्राई करना, गौर से सुनिएगा, ऊपर से ट्राई करना, नीचे से नहीं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, नीचे से सेंसर स्टार्ट करते हैं, नीचे से नहीं करना है। मैं देखिए मैं फिर से ट्राई किया हूँ, यहाँ पे अभी तक दोनों सेंसर फेल हो रहे हैं। फिलहाल यहाँ पे फिर फेल हो गए। जब तक ट्राई करना है जब तक ये सेंसर एक, दोनों में से कोई एक टेस्ट पास नहीं आ जाए। ये दोनों फेल हो गया, फिर से मैं, मैं फिर से कर रहा हूँ फ्रेंड्स, देखते हैं दोनों फेल हो गया, फिर से ट्राई करना है। हो सके आपको दो मिनट लगे, तीन मिनट लगे, आपको करना है। ये देखिए लाइव देख रहे हैं, यहाँ पे एक सेंसर पास हो गया। अब जो सेंसर पास हुआ है उसका नाम याद रखिएगा, उस सेंसर का नाम है जायरोस्कोप, और नीचे का जो सेंसर है उसका नाम है एक्सेलेरोमीटर। नाम याद रखिएगा जायरोस्कोप, ठीक है। जैसे ही आपका सेंसर ऑन हो जाएगा इस तरह से बैक करना है, ओके। बैक करने के बाद क्या करना है, सबसे लास्ट में, सबसे लास्ट में जाना है और अदर नाम का पेज मिलेगा। अब डेटाबेस वर्जन पे आपको नंबर थ्री बार क्लिक करना है, इस तरह से वन टू थ्री, थ्री बार क्लिक करने के बाद अब क्या करना है, ऊपर से सेकंड ऑप्शन है रीड राइट, इसको जैसे ही क्लिक करोगे आप तो एक नया पेज यानी कि नया विंडो ओपन हो जाएगा। देख रहे हैं जहां पे आपसे मांगा जा रहा है कंफर्म, लेकिन आप डरिए नहीं, इसको आप एक बार में ओके जैसे ही करोगे तो इस तरह से आपके फ़ोन में रॉन्ग password डिटेक्ट यानी कि डिटेक्ट हो जाएगा और रीसेटिंग मोड में चला जाएगा। जैसे ही ये रॉन्ग password डिटेक्ट मोड में चला जाएगा इस तरह से शो हो जाएगा।
उसके बाद क्या करना है, की स्टेटस को क्लिक करके देखना यह है कि गूगल की पास हो गया कि नहीं हुआ। देख रहे हैं यहाँ पे गूगल की हमारा पास हो गया है। उसके बाद क्या करना, बैक करके आपको फिर से चल जाना है device डबिंग वाले ऑप्शन में। अब मैं आपको याद, मैं बोला था कि सेंसर को याद रखिएगा, हमारा जो सेंसर ऑन हुआ था जायरोस्कोप, यहाँ पे देखिए उसके जस्ट नीचे एक सेंसर है जिसका नाम है सेंसर ऑफसेट टेस्ट। इसको मैंने क्लिक किया और यहाँ पे आपको सर्च करना है कि जायरोस्कोप सेंसर कहाँ पे है। यहाँ पे देख रहे जायरोस्कोप सेंसर नीचे से सेकंड या तो ऊपर से थर्ड देख रहे हैं, और नीचे सबसे लास्ट का डिजिट आपको क्रॉस चेक करना है कि आपके सेंसर में कौन सा डिजिट है। वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन है। फिलहाल मेरा जो सेंसर है जायरोस्कोप लास्ट में फोर है, देख रहे ला, देख रहे लाइव लास्ट में फोर है। आपको फोर टाइम्स यहीं पे क्लिक करना है इस तरह से, वन टू थ्री फोर। अब कुछ नहीं करना है, होम मेनू बटन को क्लिक कीजिएगा और आप देखिएगा कि आपका फ़ोन Unlock हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही यूजफुल ट्रिक है, आप भी ट्राई कीजिए, आपका फ़ोन Unlock हो जाएगा। नहीं होता है उस केस में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बताइए कहाँ से समझ में नहीं आ रहा है, कहाँ से फंसे हुए हैं, वहाँ से हमारी टीम आपको हेल्प कर देगी।